हेलो my dear student, कैसे आप सब लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल Santosh Dangi English पर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कक्षा 11वीं की जो हाफ इयरली एग्जाम है 2023 की जो इंग्लिश का पेपर है उसका संपूर्ण सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो देख लीजिए सेट ए का सॉल्यूशन, अंग्रेजी का सॉल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ। 80 नंबर का प्रश्न पत्र आया था, 3 घंटे जिसमें टाइम था। कक्षा 11वीं का हल हम देख रहे हैं। पहला यहाँ पर आपका जो अनसीन पैसेज पूछा गया था, read the following passage and answer the question on the basis of comparison of the passage. ठीक है, यानी कि पूरा इसरो के ऊपर जो हाल ही में चंद्रयान 3 जो लैंडिंग किया गया था उसके ऊपर पूरा पैसेज डिपेंड करता है ये। ठीक है, तो ये पहला प्रश्न हम देख लेते हैं यहाँ पर कि what is the recent success achieved by ISRO mentioned in the passage. ठीक है, तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है उसका सही उत्तर बन जाएगा आपका, यानी कि आपका बी ऑप्शन से सही हो जाएगा, यानी कि appreciation of development of Aditya to the sun. ठीक है, बी ऑप्शन से आपका सही होगा। उसके बाद में जो दूसरा प्रश्न है, where is the master control room located for ISRO space missions, यानी कि इसरो का जो मास्टर कंट्रोल रूम कहाँ पर स्थित है, तो यहाँ पर देखो दे रखा है कि इसरो का जो मास्टर कंट्रोल रूम है वो बेंगलुरु में है। ठीक है, यानी कहाँ पर है वो देख लीजिए, यहाँ पर दे रखा है ये, है ना, रूम इज बेंगलोर यहाँ दे रखा है। ठीक है, ये देख लीजिए यहाँ अंडरलाइन। ठीक है, उसके बाद में तीसरा प्रश्न आपका आ रहा है यहाँ पर, which country lunar mission faced complications just before its intended lunar landing. ठीक है, तो आपका इसमें आप हो जाएगा आपका रसिया। ठीक है, यानी कि यहाँ पर आपका दे रखा है, देखो यहाँ अंडरलाइन मैंने कर दिया है, तो ये आपका तीसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। फिर उसके बाद में बच्चों देख लेते हैं चौथा प्रश्न आपका, what is the next planned mission mentioned in the passage after Chandrayaan 3 and Aditya. तो आपका सही उत्तर बन जाएगा बच्चों आपका बी ऑप्शन आपका सही, यानी मैनेड स्पेस मिशंस गगनयान। ठीक है, अगला जो लक्ष्य है उनका गगनयान है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से एकदम सही होगा। What is the significance of the surge in attendance at the Satish Dhawan Space Centre mention the passage. उसके बाद में जो प्रश्न क्रमांक 5 है, यहाँ पर दो बार फोर फोर छपा है, इसको आप 5 कर लीजिए। तो 5 जो है आपका इसमें आपका बी ऑप्शन से सही हो जाएगा। It demonstrates the growing mention interest in the passage and verse. ठीक है, उसके बाद में अगला जो प्रश्न है आपका, यानी कि प्रश्न क्रमांक 6, in the late 1990 and early 2000 what were the specific space missions mentioned as the having Low spectre attendance. तो आपका सही उत्तर बन जाएगा इसमें यानी कि डी ऑप्शन से, यानी कि polar satellite launch vehicle missions, D option से सही होगा, यानी कि सिक्स में आपका डी ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद में प्यारे विद्यार्थियों प्रश्न क्रमांक सेवन देख लेते हैं। What did Vikram Sarabhai envision for India space programme according to the passage. ठीक है, तो आपका इसमें यहाँ पर elevating the equality of life for every Indian, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा इसमें प्रश्न क्रमांक सेवन में। और प्रश्न क्रमांक एट देखते हैं हम, यानी कि which of the following is the antonym of flawless, यानी कि फ्लॉलेस का एंटोनिम यानी कि विलोम बताना है आपको। तो फ्लॉलेस मीन्स होता है निर्दोष या परिपूर्ण। ठीक है, तो निर्दोष का आपका सही आंसर बन जाएगा यानी कि इम्परफेक्ट, यानी कि सी ऑप्शन से आपका सही होगा। प्रश्न क्रमांक एट, हम कक्षा ग्यारहवीं अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर अंग्रेजी का सॉल्यूशन देख रहे हैं। ठीक है, उसके बाद में प्रश्न क्रमांक नाइन देखते हैं। तो what is the synonyms of triumph as used in the passage, यानी कि पैसेज के अनुसार आपको ट्रिम्प शब्द का समानार्थी बताना है, पर्याय बताना है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा यानी कि ट्रिम्प का मतलब होता है विजय, तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन से, यानी कि विक्टोरी। ठीक, ठीक है, उसके बाद में अगला प्रश्न क्रमांक टेन है आपका, how does ISRO affect the average person's life in India. ठीक है, तो आपका यहाँ पर प्रश्न क्रमांक जो टेन है इसका सही उत्तर बन जाएगा आपका, यानी कि आपका सी ऑप्शन से आपका सही हो जाएगा by contributing to mobile phone communication, television broadcasting and weathering forecasting. ठीक है, उसके बाद में बच्चों यहाँ पर आपने देख लिए होंगे एक से तो दस प्रश्नों के उत्तर ये देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न आपका यहाँ पर आपको आज के इस प्रश्न पत्र में टाइटल और नोट्स प्रिपेयर करना था। तो टाइटल आपका यहाँ पर इन्वायरमेंट आपका टाइटल बन जाएगा, है ना, द इम्पोर्टेंस ऑफ एनवायरनमेंट आपका टाइटल बन जाएगा और पॉइंट टू पॉइंट्स में आपको नोट्स प्रिपेयर करना था। ठीक है, उसके बाद में बच्चों यहाँ पर सेक्शन बी में आपका राइटिंग से संबंधित क्वेश्चन से पूछा गया था, यानी कि प्रश्न क्रमांक three, you are the Jyoti of class eleventh of school of excellence Gwalior, you are the cultural secretary of your school, यानी कि आप सांस्कृतिक सचिव है आपके विद्यालय की। और ड्राफ्ट नोटिस, आपको एक नोटिस प्रिपेयर करना है student about the inter school debate dance competition की कुछ बच्चे जो डांस प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं, and request the entry interested participants to get them registered with you. और कुछ ऐसे बच्चे जो इसमें भाग लेना चाहते हैं वो यहाँ पर इस हेतु बच्चों यहाँ पर आपको एक सूचना यहाँ पर निकालना थी। ठीक है, तो यहाँ पर आपका एक इंटर स्कूल डिबेट कंपटीशन या का एक नोटिस प्रिपेयर आपको करना था। अगर आप चाहें तो उसका ओवर वाला प्रश्न भी कर सकते थे, जिसमें आपको You are Mohan, student of government higher secondary school Bharkheda Bhopal. You your school is going to organization blood donation camp, यानी कि आपके विद्यालय में ब्लड डोनेशन कैंप ऑर्गेनाइजेशन किया जा रहा है और उसमें आप design an attractive poster to raise awareness for it, और लोगों को जागरूकता बताने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए यहाँ पर एक आकर्षित पोस्टर प्रिपेयर करना था, ठीक है, यानी कि ब्लड डोनेशन का आपको एक प्रिपेयर पोस्टर करना था। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फोर देखते हैं हम। यू आर अनीता पटेल, है ना, residing at two two hundred fifty four Saket Nagar Balaghat, write a letter to editor of a local newspaper expressing your concern about the deteriorating law and order situation in the city, यानी कि आपके जो शहर है, शहर में कानून के विरुद्ध आप जागरूक करना चाहते हैं और जो लोगों की अवेयरनेस है, लोगों की जो चिंता है, है ना, लोग जिसमें आप एक स्थानीय समाचार पत्र यानी कि संपादक को एक पत्र लिखना था जिसमें आपकी जो, जो शहर है जिसमें कानून की अर्थव्यवस्थाएं बिगड़ रही है, इस हेतु एक समाज संपादक को एक पत्र इसमें लिखना था। उसके बाद में इसके ओ आर अगर आपने अगर किया है तो you are Manish residing at, है ना, ये एड्रेस था। और उसके बाद में एक पत्र लिखना था जिसमें आप एक हिल स्टेशन की आप यात्रा कर रहे हैं और आपका जो छोटा भाई है जिसके साथ में आप अपना अनुभव साझा कर रहे हैं, है ना, ऐसे है तो यहाँ पर एक पत्र लिखना था। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फाइव में आपको यहाँ पर जो पॉइंट्स जो दे रखे हैं आर्टिकल लिखना था 120 वर्ड में, power of press in democracy या my vision of future India, the problem of pollution, ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स जो थे, है ना, इनमें से किसी एक पॉइंट्स के ऊपर बच्चों आपको यहाँ पर एक आर्टिकल प्रिपेयर करना था, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर प्रश्न क्रमांक इसका फाइव का अगर और और देखा जाए तो your school organised in inter school debate competition last month, यानी आपके विद्यालय में एक प्रतियोगिता रखी गई है महीने के अंत में, जिसमें आपको एक write a report of this event for your school magazine giving a detail like schedule, venue, topic, winner, it is, है ना। तो यहाँ पर भी एक आपको इंटर स्कूल डिबेट कंपटीशन का एक रिपोर्ट यहाँ पर प्रिपेयर करना था। तो यहाँ पर इससे संबंधित कोई दो प्रश्न आज के इस प्रश्न पत्र में पूछे गए हैं। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर प्रश्न क्रमांक सिक्स देखते हैं तो फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ पर पूछा गया था, he is एमबीए तो बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि आप अगर आप एमबीए अगर लिखते हैं तो यहाँ पर ए आपका जो है ए एम यानी कि ए आपका स्वर आ रहा है, तो यहाँ पर भली भांति आप जानते हैं कि पहले में आपका एन आर्टिकल आ जाएगा। उसके बाद में the man the police arrested last night is a big thief, है ना। तो यहाँ पर मैंने अंडरलाइन कर दिया, यानी कि दूसरा जो क्वेश्चन है जिसमें होम आंसर आएगा, ये सारे ऑब्जेक्टिव्स मैंने बहुत अच्छी तरह से कंप्लीट करवाए हैं और सारे के सारे कंप्लीट आपने किए होंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो तीसरा प्रश्न पूछा गया है, she often us in the evening, तो यहाँ पर इसमें सी आ रहा है यानी कि आपका बहुवचन हो रहा है तो विजिट्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा? विजिट्स, है ना। उसके बाद में यहाँ पर देख लेते हैं अगला प्रश्न number four, she was born and brought up Ambala, तो यहाँ पर बिगर प्लेसेस की बात हो रही है तो इन प्रपोजिशन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देख लेते हैं द वेदर वाज कोल्ड, मौसम ठंडा था किंतु कोई हवा नहीं थी, है ना। तो यहाँ पर प्रश्न क्रमांक फाइव में आपका नो आ जाएगा, एन ओ नो। उसके बाद में देख लेते हैं अंतिम प्रश्न फिल इन द ब्लैंक्स का, he could walk fast when he was young, जब वह बहुत तेज दौड़ता था जब वह युवा था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका इसमें आ जाएगा पास्ट की बात हो रही है, could answer आ जाएगा। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर जान लेते हैं हम फिल इन द ब्लैंक्स के बाद में do as directed के क्वेश्चनों का आंसर, है ना। तो चेंज इनटू नेगेटिव क्वेश्चंस बनाना है विदाउट चेंजिंग द मीनिंग, बिना शब्द का, बिना अर्थ बदले हुए आपको नकारात्मक बनाना है। ही इज ऑलवेज हैप्पी, वह हमेशा खुश हैं, तो आपका सही उत्तर बन जाएगा, यानी कि प्रश्न क्रमांक पहले का आंसर मैं यहाँ लिख देता हूँ। तो he is never sad, he is never sad, वह कभी दुखी नहीं है, है ना, वह कभी दुखी नहीं है, वह बिल्कुल दुखी नहीं है, मतलब आंसर बन गया कि वो हमेशा खुश है, ठीक है। तो नेगेटिव भी बन गया और आपका विदाउट चेंजिंग द सेंटेंस भी हो गया, यानी कि ये आपका पहले प्रश्न का आंसर बन गया। उसके बाद में दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, Neeraj said where does she live. यहाँ पर आपका ये जो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच नरेशन में अगर चेंज करते हैं तो नीरज आपका सब्जेक्ट ऐसा ही होगा और उसके बाद में सेड है ना, तो नीरज आस्क्ड हो जाएगा, नीरज आस्क्ड, और यहाँ पर उसके बाद में हम डेट लगाएंगे और डेट के बाद में आपका वायर वैसा ही रहेगा, ठीक है। और डज she live है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो ये हो जाएगा पास्ट इंडेफिनेट, यानी कि सी lived, she lived, है ना। रूल्स आपने समझे होंगे कि अगर आपके इसमें नरेशन में पूरा टेंस बदलता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट था ये सेंटेंस, तो हमने यहाँ से तो यहाँ तक का सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट कर दिया, ठीक है। उसके बाद में देख लेते हैं अगला प्रश्न क्रमांक थ्री, यानी कि she replied that he would come, यानी कि अंडरलाइन जो सेंटेंस है इसमें आपको अंडरलाइन हालांकि इसमें किया नहीं है, उसमें आपको क्लॉज बताना है। तो अगर कोई सेंटेंस अगर दैट से जुड़ता है तो वह हो जाएगा आपका नाउन क्लॉज, नाउन क्लॉज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में प्यारे विद्यार्थियों देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक four, use of no sooner than का प्रयोग करना है। तो आपको एज सुन एज हटाना है और उसके स्थान पर नो सोनर लगाना था। नो सोनर के बाद में आपको यहाँ पर द चिल्ड्रन सा यानी कि पास्ट इंडेफिनिट है, इसका मतलब यहाँ पर आपको डिड लगाना है। Did the children, children आपका सब्जेक्ट है और सा से आपका हो जाएगा see the snake, the snake और कॉमा है, कॉमा के स्थान पर देन आ जाएगा, देन, और उसके बाद में दे स्टार्टेड टू, दिखाई नहीं दे रहा है, है ना। तो उसके बाद में ये इस प्रकार से पूरा हो जाएगा। एक बार फिर सुन लीजिए, एज सुन एज हटाना है, उसके स्थान पर नो सोनर लगाना है और नो सोनर के बाद में डिड लगाना है और सा जो वर्ब है उसको सी करना है सेकेंड फॉर्म, क्योंकि आप डिड लगा रहे हैं, और कॉमा के स्थान पर देन शेष यथावत रखना है। उसके बाद में देख लेते हैं अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न क्रमांक फाइव आपका पैसिव में चेंज करना है। ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पर आपका जो सेंटेंस है ये पास्ट कंटिन्यूस का नेगेटिव है, तो आपको अगर पैसिव में अगर बनाते हैं तो ध्यान रखिएगा आपको नेगेटिव आंसर ही देना होगा। यानी कि नेगेटिव अगर बनाएंगे तो सबसे पहले तो हम पैसिव अगर बनाते हैं तो इंग्लिश हमारा सब्जेक्ट है और इंग्लिश के बाद में सा-, साथ ही भी वाज लगेगा, लेकिन हमें नॉट लगाना पड़ेगा क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन था नेगेटिव आया था, इसलिए हमें नेगेटिव आंसर देंगे। नॉट के बाद में बीइंग है ना, बीइंग लगाएंगे और इसकी थर्ड, थर्ड फॉर्म लग जाएगी टॉस, है ना, और उसके बाद में बाय, बाय प्रपोजिशन वर्ड और ही से हो जाएगा हिम। एक बार फिर पूरा आंसर सुन लीजिए, English was not being taught by him, ये आपका पूरा उत्तर बनेगा, ठीक है। उसके बाद में अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक six, she will not tolerate this injustice, यानी कि आपको पास्ट एंड डेफिनेट में चेंज करना है। तो पास्ट एंड डेफिनेट में ध्यान रखना कि यहाँ पर आपका पा ये फ्यूचर, अ, नेगेटिव है, सिंपल का नेगेटिव है, तो आपको उसमें भी आपको नेगेटिव यूज़ करना पड़ेगा। यानी कि सी कुछ नहीं बच्चों, यहाँ पर आपको इसमें आपको विल नॉट के स्थान पर डिड नॉट लगाना था, ओनली विल नॉट के स्थान पर डिड नॉट लगाना है, आपका उत्तर बनेगा। फिर देख लेते हैं अगला प्रश्न क्रमांक एट, यहाँ पर आपका पूछा गया था अनसीन पैसेज का प्रश्न है, who is the author of the above extract, ऊपर जो दिया गया एक्सट्रैक्ट उसके लेखक का नाम बताना है, तो आपका उत्तर बन जाएगा खुशवंत सिंह।
ए ऑप्शन आपका सही होगा। देख लेते हैं अगला प्रश्न क्रमांक two, who has been referred as she. She किसको रेफर कर रहा है? तो ग्रैंड मदर्स को रेफर कर रहा है, grand mother of the author यानी कि लेखक की दादी माँ। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक थ्री देखते हैं तो which word in in the extract means picture of face, है ना, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा पोर्ट्रेट, यानी कि सी ऑप्शन से इसमें सही होगा। उसके बाद में according according to the extract how old did the grandmother grandfather look in the portrait. इस पोर्ट्रेट में जो दादाजी की जो इमेज है वो कितने वर्ष पुराने दिख रहे, less than hundred years old है, ठीक है, यानी कि सौ से भी कम। उसके बाद में अगला प्रश्न है आपका बच्चों यहाँ पर, which of the following has not been not been depicted in the portrait. तो आपका सही उत्तर हो जाएगा यानी कि ऑर्नामेंट्स, ठीक है, यानी कि इनमें बियर्ड, टर्बन और क्लॉथ्स का एक्सप्लेन किया गया है, लेकिन ऑर्नामेंट्स यानी कि आभूषण का इसमें एक्सप्लेन इस लेसन्स में नहीं किया, तो आपका डी ऑप्शन से सही होगा। उसके बाद में read the following extract from the poem and the answer the question given below. Poem से है आपकी लास्ट पोयम से है ये, जिससे यहाँ पर पंक्तियाँ पूछी गई है। What does the father wish for, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा यानी कि ये एक पिता और पुत्र के बीच में कन्वर्सेशन हो रहा है जिसमें ए ऑप्शन आपका सही है, यानी कि अंडरस्टैंडिंग आपका सही उत्तर हो जाएगा। What kind of a relationship the father and the son have, ठीक है, यानी कि आपका बी ऑप्शन है कि स्ट्रेंज्ड, या आपका बी ऑप्शन से इसमें सही होगा। उसके बाद में दिस लाइन शो, ये जो लाइन है क्या शो करती है, तो ये ग्रिफ यानी कि सी ऑप्शन से सही होगा। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक नाइन के बी में फिर एक अनसीन पैसेज पूछा गया था, तो इसका आंसर हम देख लेते हैं। यानी कि पहला जो प्रश्न है, how was the new born child, है ना, तो जो नया बच्चा था, जो न्यू बॉर्न था, न्यू बेबी था, वह कैसा था, तो वह लाइफलेस था, यानी कि वह निर्जीव था। बी ऑप्शन आपका सही होगा। उसके बाद में the dilemma doctor Andrew confronted was, यानी कि बी ऑप्शन जो दूसरा प्रश्न है, है ना, तो आपका सही उत्तर बन जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन से टू टू सेव चाइल्ड और मदर, ठीक है। उसके बाद में अगला नंबर थर्ड देखेंगे, the in the dilemma he faced what did Andrew do, तो सही उत्तर बन जाएगा check upon a Suzanne first. उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फोर है, which of the following is a similar in meaning to the word desperate, है ना, तो डेस्परेट जो शब्द है, डेस्परेट शब्द का आपको सिमिलर बताना है, ठीक है, तो इसका सिमिलर यानी कि समानार्थी आपका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि फ्रेंटिक, सही उत्तर हो जाएगा बच्चों इसका फ्रेंटिक। उसके बाद में ये क्वेश्चन आंसर्स पूछे गए थे, आई होप आपने सारे क्वेश्चन आंसर्स कर दिए होंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आ गए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों मित्रों तक शेयर कीजिएगा, ठीक है।
मिलते हैं नए वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, take care, thank you so much.
Thank you so much.